नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं फिर से एक और नया एक्साइटिंग प्रोडक्ट आपके लिए। हम लेकर आए हैं अमेज़ॉन की 3rd Generation की fire stick 2021 model. फ्रेंड्स, अपने पुराने TV को, अपने नॉन SmartTV को SmartTV बनाने का एक सबसे आसान तरीका है अमेज़ॉन की ये फायर स्टिक। सभी तरह की ओ टी टी ऐप्स को सपोर्ट करने वाली ये फायर स्टिक मॉडल का 2021 वेरिएंट है। फ्रेंड्स, मार्केट में Amazon Fire Stick के कुल तीन वेरिएंट्स अवेलेबल हैं। सबसे हायर वेरिएंट जो है एक 4K वेरिएंट है, 4K रेजोल्यूशन को सपोर्ट करता है। उसके बाद ये मिड वेरिएंट है जिसे हम अभी अनबॉक्स करने वाले हैं। इससे नीचे एक वेरिएंट आता है फायर स्टिक लाइट के नाम से। उस वेरिएंट से आप अपने TV के कंट्रोल्स को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। जैसा कि हम देख पा रहे हैं, इस रिमो-, इस रिमोट में हमको मिड वेरिएंट में हमको TV के वॉल्यूम को कंट्रोल करने के कुछ बटन्स मिल जाते हैं। फायर स्टिक लाइट में हमें TV कंट्रोल करने के बटन्स रिमोट पर नहीं मिलते हैं। उसके लिए आपको TV का रिमोट सेपरेटली यूज़ करना पड़ता है। ये वेरिएंट 3rd Generation वेरिएंट है जो 2021 में लॉन्च हुआ है। इससे पहले इसी वेरिएंट का 2020 मॉडल आता था जो सेकेंड जनरेशन वेरिएंट था। उस वेरिएंट में और इस वेरिएंट में जो सबसे बड़ा डिफरेंस है वो है ये कुछ क्विक शॉर्टकट बटन्स, हमें जो कुछ ऐप्स के बटन्स इसी रिमोट पर दे दिए गए हैं जो इससे पहले वेरिएंट में हमें नहीं मिलते थे। साथ ही साथ इसमें बिल्ट इन है अमेज़न का, अमेज़ॉन Alexa का बिल्ट इन सपोर्ट। फ्रेंड्स, जैसा कि हमने आपसे बताया कि इस वेरिएंट में और 2020 वेरिएंट में ये कुछ बटन्स का डिफरेंस है, बट अमेज़ॉन वेबसाइट के अनुसार ये वेरिएंट उस वेरिएंट से 50% ज़्यादा पावरफुल है। हालांकि वो हम एक सेपरेट वीडियो में अपना एक्सपीरियंस आपसे शेयर करेंगे कि उसमें और इसके स्ट्रीमिंग में कितना डिफरेंस हमें देखने को मिला। दोनों ही वेरिएंट 1080p को सपोर्ट करते हैं। 4K रेजोल्यूशन ये वेरिएंट सपोर्ट नहीं करते हैं, उसके लिए हमें 4K वेरिएंट वाले फायर स्टिक को परचेज़ करना पड़ेगा। अनबॉक्स करने से पहले एक बार देख लेते हैं कि बॉक्स के चारों तरफ क्या-क्या चीज़ें मेंशन हैं। फ्रंट में वो सारी ऐप्स मेंशन हैं जो ये Amazon Fire Stick सपोर्ट करती है। ये सपोर्ट करती है प्राइम वीडियो को, ये सपोर्ट करती है यूट्यूब, जी फाइव, सोनी लाइव को, वूट, डिस्कवरी प्लस, एम एक्स प्लेयर को। साथ ही साथ इसमें सपोर्ट है नेटफ्लिक्स का, जियो सिनेमास का, Hoichoi cinema, Amazon music, Apple TV, Eros Now और सावन म्यूज़िक को। बॉक्स के दूसरी तरफ हमें लिखने को मिलता है, देखने को मिलता है इसका कंटेंट। बॉक्स के अंदर हमें 3rd Generation की फायर स्टिक देखने को मिलती है, हमें वॉइस रिमोट 3rd Generation वाला देखने को मिलता है, दो ट्रिपल ए बैटरीज मिलती हैं, एक पावर अडेप्टर मिलता है, यूएसबी केबल और एक एचडीएमआई केबल एक्सटेंडर मिलता है। इस्तेमाल करने के लिए जैसा कि हम सभी जानते हैं हमें वाईफाई हाई स्पीड इंटरनेट की ज़रूरत होगी और साथ में हमें ज़रूरत होगी एक एचडीएमआई TV में, इन TV में एचडीएमआई इनपुट की।
क्वाड कोर प्रोसेसर से पावर्ड है और वाईफाई सपोर्ट 802.11 AC का इसे रिक्वायर्ड है। Dolby एटमॉस सपोर्ट करती है, पावर वॉल्यूम की कंट्रोल्स इसमें इनबिल्ट हैं, Alexa कंट्रोल इसमें इनबिल्ट है और टेन एटी पी रेजोल्यूशन ये सपोर्ट करती है, जैसा कि हम आपसे पहले भी बता चुके हैं। चलिए इसे क्विकली अनबॉक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अनबॉक्स करने पर अंदर हमें देखने को मिलता है सबसे पहले ये रिमोट। ये देखिए, कुछ क्विक स्टार्ट बटन्स रिमोट पर ही दिए हुए हैं, प्राइम वीडियो, नेटफ्लिक्स, बाकी के ऐप्स का और अमेज़ॉन म्यूज़िक का। Alexa कंट्रोल का इनबिल्ट बटन इसमें दिया हुआ है। हमें मिलता है एक चार्जिंग केबल या यूँ कहें कि पावर केबल, एक H D M I extender cable हमें देखने को मिलता है और साथ में देखने को मिलती है हमें ये फायर स्टिक। बॉक्स के दूसरी तरफ हमें देखने को मिलते हैं एक इसका पावर एडेप्टर जो कि है फाइव वोल्ट वन एम्पेयर का, पाँच वाट का, और साथ में ये दो डबल ए बैटरीज। इसके अलावा बॉक्स में हमें देखने को मिलता है एक फायर स्टिक TV मैनुअल। चलिए फ्रेंड्स, क्विकली इसे सेटअप कर लेते हैं और फिर आपको देते हैं इसका एक क्विक डेमो।
इस पार्ट में हम आपको बताने वाले हैं इसको किस तरह से सेटअप करना है और देने वाले हैं इसका एक क्विक डेमो। बने रहें हमारे साथ वीडियो के अंत तक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपने इस फायर स्टिक को TV के एचडीएमआई पोर्ट में लगा लेंगे। इन केस हमारा पोर्ट जो है अलाइनमेंट उसका इस तरह का ना हो कि बैक साइड में हो और TV में स्पेस ना हो, तो हम इस TV एक्सटेंडर केबल को भी, HDMI extender cable को भी यूज़ कर सकते हैं। डिवाइस को हम इस केबल में लगा लेंगे और ये केबल का HDMI port हम TV के पोर्ट में लगा देंगे। डिवाइस को पावर करने के लिए हमें इसके साथ दी हुई केबल को इस्तेमाल करना है। केबल का ये वाला एंड जो है हम डिवाइस में लगा लेंगे। माइक्रो यूएसबी पोर्ट है, हमारे किसी भी पुराने सेलफोन्स में यही आता था, आजकल यूएसबी टाइप सी आ रहे हैं ज़्यादातर मोबाइल्स में। अभी भी कुछ मोबाइल्स में ये पोर्ट भी अवेलेबल है। वायर का दूसरा एंड हम अपने दिए हुए अडेप्टर में लगा लेंगे और ये अडेप्टर को हम पावर सप्लाई पोर्ट पे लगा देंगे। आएगा सेटअप हम आपको TV पर दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, डिवाइस हमने पावर ऑन कर लिया है। हमने इसे अपने TV के HDMI port में भी लगा दिया है। इस समय डिवाइस बूटअप हो रहा है। बूट होने के बाद में डिवाइस हमसे रिमोट को पेयर करने के लिए कहेगा। ये देखिए, ये स्क्रीन है जहाँ पर डिवाइस हमसे कहता है अपने रिमोट को पेयरिंग करने के लिए। हमने सक्सेसफुली अपने रिमोट को पेयर कर लिया है as per instructions given on the screen. उसके बाद हम अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ हम लैंग्वेज सेलेक्ट करने वाले हैं इंडियन इंग्लिश। लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद में हमसे ये अपने नेटवर्क से कनेक्ट करने को कहेगा। हमने इसे अपने वाईफाई से भी कनेक्ट कर लिया है। वाईफाई से कनेक्ट होने के बाद में डिवाइस अगेन कोई अपडेट्स तो नहीं है ये चेक करता है। यहाँ डिवाइस को कुछ अपडेट्स मिले हैं, डिवाइस ने वो अपडेट्स ले लिए हैं और सक्सेसफुली अपडेट्स लेने के बाद में अब हमें अपना अमेज़ॉन अकाउंट सेटअप करने के लिए बताता है। हमने अपने अमेज़ॉन अकाउंट से इसे लिंक कर दिया है और इस तरह हमारा सेटअप कंप्लीट हुआ।
अब इस रिमोट को हम अपने TV से भी पेयर कर लेंगे। जिस तरह से इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं ठीक उसी तरह से इंस्ट्रक्शंस हम फॉलो करेंगे, सो दैट हमें TV का रिमोट अलग से यूज़ ना करना पड़े और इसी रिमोट को TV के लिए भी यूज़ कर सकें। कुछ इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए हमने TV को भी इस रिमोट से पेयर कर लिया है। और ये देखिए आप इनिशियल बूटअप स्क्रीन आ गया है। इनिशियल लॉगिन स्क्रीन डिवाइस का कुछ इस तरह से दिखता है। यहाँ हमें वो सभी ऐप्स दिखते हैं जो ये डिवाइस सपोर्ट करता है, अमेज़ॉन का फायर स्टिक जो सपोर्ट करता है। देखिए आप नेटफ्लिक्स, यूट्यूब और अन्य सभी इंपॉर्टेंट और पॉपुलर ऐप्स आपको इसमें देखने को मिलेंगे। तो इस तरह से हमने अपने एक पुराने से नॉन SmartTV को अपग्रेडेड SmartTV बना लिया है। नेटवर्क के थ्रू कनेक्ट होने पर डिवाइस TV को एक स्मार्ट लुक का फील देता है। यहाँ सभी ऐप्स हमें देखने को मिलते हैं, वूट, सोनी लाइव ऐप, यूट्यूब। ये देखिए हमने यूट्यूब चलाया। यूट्यूब में आपको अपना एक चैनल लोड करके दिखाते हैं। हमने यूट्यूब इंस्टॉल कर रहे हैं। यूट्यूब इस समय इंस्टॉल हो गया है। इंस्टॉलेशन के बाद हमने यूट्यूब ओपन करा और ये यूट्यूब की इनिशियल स्क्रीन हमें दिख गई है। हम इसमें साइन अप कर सकते हैं, जिसे हम बात के लिए रखते हैं। अभी आपको क्विकली अपना LifeHues का चैनल लॉगिन करके दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, LifeHues का एक छोटा सा वीडियो आपको दिखा देते हैं। तो फ्रेंड्स कुछ इतना आसान है डिवाइस को यूज़ करना। क्विकली कुछ मिनट्स में हमने अपने TV को एक SmartTV में कन्वर्ट कर लिया है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपके कुछ काम आएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक अवश्य करें, अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। हम ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। Thank you.